कि अच्छे होंगे और अच्छे होंगे गाइज मैं आप लोग के सामने एक फिर से वीडियो लेके आया है जो कि एक टिटोरियल वीडियो मैं आज आप लोग को यह बत लाने वादा हूँ कि आप अपने फॉन से जिमेल एकांट को कैसे पर्मेनेंटली हमेशा के लिए डिलीट कैसे करेंगे तो गाइज वीडियो में बने रहेएगा उससे पहले हमारा चेनल को कर दीजे सब्सक्राइब और साथ में लाइक जरूर कीजेगा और कमेंट भी जरूर कीजेगा दोस्तों और हमारा फिस्बूक कर दीजे फॉलो तो वीडियो को स्टार्ट करता हूँ चलिए मोवाइल के स्क्रीन पे अगाइज आपको जिमेल एकांट को पर्मेनेंटली डिलीट करना अपने mobile phone से permanently हमेशे के लिए तो आपको करना है Gmail account को open तो चलिए Gmail account को open करते हैं open करने के बाद guys यहाँ पे देख सकते हैं अब जिस account को delete करना चाहते हैं इस account पे यहाँ पे click करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे मेरा 4 email ID है देख सकते हैं email ID को आप अपने phone से हमेशा के लिए permanently delete करना चाहते हैं आप इसको select कर लेंगे तो चलिए मैंने select कर लिया है select करने के बाद guys यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे three line दीख रहा होगा three line पे click किजिएगा click करने के बाद scroll down किजिए scroll down करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका आएगा setting देखिएगा setting का option पे जाने के बाद आपको कुछ भी नहीं दिखेगा तो आप setting पे click ना करके आपको click करने help and feedback पे किजिएगा help and feedback पे देख सकते हैं हमारा जो arrow है वो दिख रहा होगा आपको help and feedback पे click करते हैं click करने के बाद guys कुछ एक दो second का loading लेता है loading होने के बाद यहाँ पे scroll down किजिए गए देख सकते हैं यह हमारा delete your google account step 1 में आप learn what deleting your account means इसमें नहीं जाना है step 2 review and download your info इसमें नहीं जाना है आपको जाना है step 3 में delete your account किस पे जाना है delete your account में इस पे click करेंगे देख सकते हैं guys किस पे click करेंगे यह हमारा देख सकते हैं blue color का दिख रहा होगा तो इस पे click करना है तो देख सकते हैं data and privacy section of your google account इस पे click करते हैं चली click करते हैं click करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे browser किस browser पे open करना है तो यहाँ पे automatic मेरा नहीं लेता है यहाँ पे search करना पड़ता है देखना पड़ता है अप लोग का automatic भी ले सकता है या पिर option देता होगा तो चली click कर लेते हैं click करने के बाद guys 2 second का loading लेता है loading होने के बाद यहाँ पे देखिएगा कि scroll down करने के बाद यहाँ पे एक option आएगा जो कि दोस्तों यहाँ पे दिख रहा होगा चलिए scroll down करते हैं scroll down करने के बाद guys यहाँ पे आपको दो तरीके का option दिख रहा होगा यहाँ पे देखिए delete a google service remove a service that you no longer use मतलब आप इस service को बंद करना चाहते है इस email को तो इसमें जाके ना और यहाँ पे देख सकते है guys delete your google account तो यहाँ पे दो तरीके का option आता है तो आप लोग confusion बीच में नहीं होई एगा तो आपको वीडियो को ध्यान से देखिए और बीच में कहीं पे भी skip मत किस दिएगा क्योंकि guys देख सकते हैं यह हमारा service को आपन नहीं करना हमको क्या करना email id को permanently delete करनी है तो आपको click करना है delete your google account delete your entire account and data इस पे click करना है तो चलिए click करते हैं click करने के बाद guys फिर से loading लेगा loading होने के बाद यहाँ पे आप देख लिजेगा कि जिस आप चेक कर लिजेगा कि आप जिस email id को मेसा के लिए permanently अपने phone से delete करना चाते है तो क्या इस email id यहाँ पे आपका so कर रहा है अगर so कर रहा है then it's okay अगर नहीं so कर रहा है तो आप इस arrow पे click किजिएगा देख सकते हैं यहाँ पे arrow दिख रहा होगा तो इस arrow पे click किजिएगा click करते हैं click करने के बाद guys यहाँ पे फिर से आपका mobile में जितने email id एडरेस होंगे वो सारा open खुल करके यहाँ ready हो जाएंगे ठीक है तो आप जिस email id को delete करना चाते हैं उस email id को यहाँ पे select कर लेंगे मैं इस email id को delete करना चाता हूँ तो चलिए इस email id पे click कर लेते हैं click करने के बाद फिर से 1 second का loading लेगा loading होने के बाद guys यहाँ पे देख सकते हैं कि आप जिस email id को delete करना चाते हैं इस email id यहाँ पे set हो चुका है ठीक है आप यहाँ देख सकते है to continue first verify that it's you मतलब guys यहाँ पे आपको security देखना चाता है कि अगर कोई भी email id जाएगा access करेगा और फिर से delete कर देगा ऐसा को थोड़ी ना होता है ठीक है तो आप किजएगा यहाँ पे आप email जो है Google account जो है वो आपको verify करना चाता है कि क्या आप सच में delete करना चाते है यह account जो है आपसे belong करना चाता है वो verify करना चाते है तो आपको verify करने के लिए guys आपको चाहिए password तो password को डाल लेते हैं तो चलिए guys password को डालते हैं guys मैंने finally password को डाल दिया हूँ देख सकते हैं आप उसके बाद खड़ देनी है next पे click तो चलिए click कर देते हैं click करने के बाद guys फिर से loading लेगा 2-3 second का देख सकते हैं loading होने के बाद आप wait कर लीजे finally यह loading हो गया तो guys देख सकते हैं यहाँ पे delete your google account please read this carefully it's not the usual अड़ा अड़ा ठीक है guys तो यहाँ पे देख सकते हैं यह हमारा जो delete account है financial transaction you will still be responsible those charges ठीक है guys तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे tick कर देनी है terms and condition को apply कर देना है as I acknowledge that I am still responsible for any charges incurred due to any pending financial transaction and I understand that under certain circumstances my earning aren't be paid out तो expect कर देनी है tick तो चलिए कर देते हैं guys और यहाँ पे as I want to permanently delete this Google account and all its data तो guys इसको भी कर देना है terms and condition को apply उसके बाद यहाँ पे cancel का option आता है guys और delete account का तो अगर आप cancel करना चाहते है फिर कुछ आगर आप miss कर रहे होंगे और फिर चाहते हैं कि मैं cancel करूंगा तो यहाँ पे directly आप cancel पे click कर देजा अगर आप permanently search में delete करना चाहते है तो यहाँ पे delete account पे click कर दीजेगा guys मैं delete नहीं करना चाहता था account को लेकिन मैं video बनाते बनाते मैं सोचा कि चलो मैं आप लोग के लिए live demo दिखाता हूँ कि delete account सच में कैसे किया जाता है तो guys इससे पहले like जरूर कीजेगा तो चलिए delete account पे click करते है click करने के बाद guys फिर से loading लेगा loading होने के बाद देख सकते हैं आपका account जो है completely मुआल से delete हो गया है देख सकते हैं अब आपको यहाँ पे अगर कुछ भी करना है तो आपको incognito tab में जाना होगा तो guys क्यूंकि आपका जो account था email id address था वो आपका permanently delete हो गया है तो guys अगर आपको permanently delete करना है तो 30 days के अंदर में बीच में कभी भी आप login नहीं किजेगा gmail id को क्योंकि अगर बीच में कहीं पे भी आप किसी भी दिन login कर लेते हैं तो आपका gmail account जो है वो permanently के लिए delete नहीं होगा तो दिहान से ये note को रखिएगा अपने mind में guys guys मैं आसा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी जो कि मैं अपने mobile phone से बताया कि आपने जो email account है वो permanently हमेसे के लिए delete कैसे करेंगे तो मैं आसा करता हूँ guys आप लोगों को समझ में जरूर आएगी guys इस email account को अगर delete कर रहे हैं तो आप 30 days तक इस email account को बीच में कहीं पर भी login नहीं किजिएगा किसी भी दिन वरना किसी भी दिन अगर login कर लेते हैं तो यह permanently delete नहीं होगा आपका फिर से यह आपके mobile phone में login हो जाएगा तो guys हमारे वीडियो पसंद कैसी आई comment box में comment करके जरूर बताईएगा और साथ में like जरूर किजिएगा और हमारे चैनल को subscribe नहीं कर रहे हैं आप लोग subscribe जरूर किजिए guys और bell icon दबाना नहीं भूलिएगा जब ही मैं वीडियो अप्लोड करूँगा तो सबसे पहले notification अब तक जाएगा guys आप लोग सापना हमारा facebook page को भी follow करिएगा टाटा बाई बाई फिर मिलते हैं नहीं वीडियो में